तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, Muchen हेवन लॉ आर्मी का सिक्स कमांडर बन जाता है। हेवन लॉ आर्मी यहाँ पर बाकी जो भी आर्मीज थी, जैसे कि नीदर ट्रूप, असुरा ट्रूप, जो भी, इनसे कई गुना स्ट्रॉन्गर थी। अब आगे Muchen काफी खुश था क्योंकि इसे फायर ड्रैगन का ब्लड एसेंस मिल गया था और वो भी नौ बूंद। और मंडाला इसे कहती भी कि क्योंकि तुमने रिक्वायरमेंट पूरे कर दिए तो तुम ड्रैगन फिनिक्स हेवन के लिए जा सकते हो। पर ये Muchen को सचेत भी करती कि अभी जहां पर तुम मिलोगे यंगर जनरेशन के लोगों से, वो तुमसे कमजोर तो नहीं है, इवन कह सकते हो बहुत स्ट्रांग ही है, और वहां पर तुम्हें खुद पर ही डिपेंड रहना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से बाकी कोई जा नहीं सकता, ऐसा रिस्ट्रिक्शन है। Muchen इस दौरान पूछता है कि क्या हमारे हेवन लॉ डोमेन से पहले भी कोई गया था ड्रैगन फिनिक्स हेवन में पार्टिसिपेट करने, तो इसे उत्तर मिलता है मंडाला की तरफ से, गए तो बहुत सारे लोग थे हर एक टाइम पे, पर कोई बच के नहीं आया। और हेवन लॉ डोमेन अगर खड़ा है तो बस मंडाला की वजह से, क्योंकि ये एक अर्थ सॉवरिन लेवल की वॉरियर है। वल्चर एम्परर भी इस दौरान Muchen को बधाई देते हैं कि उम्मीद है कि ये लड़का इस बार अच्छा करेगा। और मंडाला इस दौरान Muchen से कहते हैं कि एवी वहां पर किसी से मारे मत जाना, फालतू में हमारे हेवन लॉ डोमेन का नाम खराब होगा। और मंडाला इस समय Muchen को लेकर कहीं पे जाती है कि पाँच दिन बाद ड्रैगन फिनिक्स हेवन स्टार्ट होने वाला, तो मैं तुम्हें कुछ चीज़ें देती हूँ, नहीं तो लोग कहेंगे कि मैंने तुमको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया। मंडाला Muchen को डांटती बहुत थी तो लोगों को समझ में नहीं आता था वल्चर एम्परर वगैरह को कि ये Muchen को मानती है या किस प्रकार का रिलेशन है, पर ये कुछ बोल भी नहीं सकते थे। बस नाइन इधर खुश थी। अब Muchen को लेकर मंडाला एक माउंटेन पीक पर आती है जहां पर एक बुक डिपॉजिटरी पवेलियन था। यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे स्पिरिचुअल एरेज, ट्रेजर्स वगैरह स्टोर करके रखे थे। और ये बताती है कि यहीं पर जायोमैंग कल्टीवेट करता है। जायोमैंग मतलब स्लीपिंग एम्परर, और इस जगह की रखवाली वही करते हैं। और मंडाला कहते हैं कि तुम्हें तैयार रहना पड़ेगा, लिउयान बहुत पहले ही फोर स्टार सॉवरिन पर था और उससे भी पावरफुल लोग वहां पर हैं। Muchen मंडाला के साथ इस पवेलियन में एंटर करता है और एंटर करते ही हैरान था, यहाँ पर बहुत सारे पावरफुल स्पिरिचुअल फ्लक्चुएशन ये फील कर सकता था। और वो मंडाला तुरंत ही यहाँ पर एक बुक निकालती है और कहती है क्योंकि तुम वहां पर जा रहे हो तो तुम्हें पता होना चाहिए कि कितने पावरफुल लोग वहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और एक बुक था ड्रैगन फिनिक्स रिकॉर्ड जिसको ये ओपन करती है। अब इसमें नौवें नंबर पर एक बंदा था चीजू, ये सरपेंट गॉड पैलेस के था, इसकी डिवाइन बॉडी डिवाइन बीस्ट थी। सातवें नंबर पर डिंग जुआन करके कोई था, स्पिरिचुअल जायंट क्लैन का। ये बंदा जन्म से ही इतना पावरफुल था कि पहाड़ को उठा सकता था। पांचवें नंबर पर होंग यू डेमन गेट का, ये लड़की है और ये काफी सुंदर मानी जाती है। चौथे नंबर पर ये देखता है, नाम लिखा हुआ था लिउ यान, स्काई प्रोफाउंड पैलेस। इसने मिरियाड फ्लेम्स करके सेलेस्टियल बॉडी को कल्टीवेट किया। एक बार इसकी फाइट सॉवरिन फाइव स्टार से हुई थी पर इसको बिल्कुल भी लॉस नहीं हुआ था। मिरियाड फ्लेम की जो रैंकिंग थी वो 69 थी सेलेस्टियल बॉडी में। Muchen को भी समझ में आता है कि ये लिउ यान काफी फॉर्मेडेबल है। अब टॉप थ्री की बारी थी। रैंक थ्री पर सू बी यू, मेरी आर्ट सेंट पीक, ये भी एक लड़की थी और जब भी इसने फाइट किया दस मूव में सामने वाले बंदे को हरा दिया। रैंक टू पर nether world prince, nether world palace का। पर इसके बारे में ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन था नहीं कि बैटल कैसे लड़ता है, क्या टेक्निक यूज करता है। और Muchen को याद आता है कि लियो टियांडो ने मेंशन भी किया था कि वहां पर कोई बच्चे नहीं खेलेंगे जहां पर Muchen जाके कुछ कर लेगा, वहां पे नीदर वर्ल्ड प्रिंस भी आएगा और शायद स्काई प्रोफाउंड पैलेस का नीदर वर्ल्ड पैलेस के साथ अच्छा रिलेशन था। अब ये फर्स्ट रैंक की तरफ देखता है जहां पर लिखा हुआ था फांग यी डिवाइन पवेलियन का। तो नॉर्दर्न रीजन में जो ये डिवाइन पवेलियन है टॉप लेवल का फोर्स माना जाता है। मंडाला बताती है कि शायद वो डिवाइन पवेलियन का अगला रूलर बन सकता है फ्यूचर में। अब मंडाला कहती है अब तो तुम्हें समझ में आ गया कि कितने पावरफुल लोग हैं और तुम्हारे जीतने के चांसेस कितने हैं, तो ज़्यादा प्राउड मत रहना। Muchen कहता मैं प्राउड नहीं हूँ, मेरा खुद का कॉन्फिडेंस है। मंडाला फिर भी पूछती कहीं डर तो नहीं लग रहा है, पार्टिसिपेट करोगे ना? Muchen हंसता है और कहता है कि जब ये ड्रैगन फिनिक्स हेवन एंड होगा तो एटलीस्ट टॉप टेन में तो मैं रहूंगा ही, क्योंकि इसने एक लड़की को प्रॉमिस किया है और ये ऐसे कभी पीछे नहीं हट सकता, और वो लड़की है लुवोली। मंडाला देखती है कि Muchen मन ही मन मुस्कुरा रहा है, तो ये इससे कहती है एटलीस्ट तुम्हारे पास चलो कॉन्फिडेंस तो है। तभी Muchen इससे कहता है तुमने कहा था कि तुम मुझे कुछ देने वाली हो। इसको मालूम था कि अगर मंडाला ने किसी चीज़ का वादा किया है तो कुछ पावरफुल चीज़ ही होगा। मंडाला आगे बढ़ती है और Muchen भी इसे फॉलो करता है। ये बहुत सारे स्टोन प्लेटफॉर्म को पार करते हुए एक जगह पर जाके फाइनली रुक जाते हैं। Muchen के सामने एक स्टोन स्टैचू था और इस पर कई सारे फ्लावर हॉवर कर रहे थे और ये सभी फ्लावर पर्पल रंग के थे। और Muchen को लगता है मानो यहाँ पर ये खोस आ गया हो। तभी अचानक से जो इसके बॉडी में डेमन हार्ट लाइटनिंग है वो फ्लक्चुएट करता है और Muchen फिर से पहले जैसा हो जाता है। मंडाला एक फ्लावर Muchen की तरफ दे देती है। अब इस फ्लावर की पंखुड़ियों पर कुछ एंशिएंट टेक्स्ट लिखे हुए थे और इसका नाम था मंडाला हेवेंस एनहाइलेशन लाइट। पर यह बोलती है कि अगर तुम्हें इसे कल्टीवेट करना है तो तुम्हें at least primordial mandala flower power को बोरो करना पड़ेगा। ये बोलता है कि प्रीमोर्डियल मंडाला फ्लावर वो तो बहुत रेयर है, फिर मैं इसे कैसे कल्टीवेट कर पाऊंगा। मंडाला तभी अपने हाथों से Muchen के पेट पर इशारा करती कि अरे बेटा तुम्हारे वो सॉवरिन सी में उस ब्लैक पेपर में भी प्रीमोर्डियल मंडाला फ्लावर ही है, हालांकि वो कंप्लीट नहीं है फिर भी काम तो कर जाएगा और इसे तुम ही ट्रेन कर सकते हो क्योंकि तुम्हारे पास वो चीज़ है। अब यहाँ से Muchen बाहर निकलता है और दो तीन तीन दिन अच्छे से मजे करता है और इन तीन चार दिनों में ये एनाहिलेशन लाइट को स्टडी भी करता है और ये एनाहिलेशन लाइट एक परफेक्ट डिवाइन आर्ट था। और इन दिनों ये स्पिरिचुअल एरेज को भी प्रैक्टिस करता है क्योंकि इसका एक ट्रम्प कार्ड ये भी बन सकता था सरप्राइज करने के लिए। और दूसरी बात ये भी थी कि इसकी माँ एक genuine spiritual array ancestor level की स्पिरिचुअल एरे मास्टर है और मंडाला भी उनके सामने टिक नहीं सकती थी, तो अपनी माँ का इज्जत खराब करना सही भी नहीं है। और मंडाला ने Muchen को एक्सेस दे दिया था तो ये कभी भी उस डिपॉजिटरी पवेलियन में चला जाता था और आराम से ट्रेन भी कर लेता था।
पांच दिन निकल चुके थे और आज के दिन में नीदर प्लेस में काफी हलचल था। मंडाला भी यहीं पर थी और Muchen से कहती है अगर तैयारी हो गई है तो तुम जा सकते हो। Muchen कहता है अकेले जा रहा हूं मैं। मंडाला हंसती है कि तुम बच्चे थोड़ी रह गए अब, तुम अगर अकेले ट्रैवल भी नहीं कर पाओगे तो फिर ड्रैगन फिनिक्स माउंटेन जाओ ही मत। नाइन इधर तभी हंसती है और कहती है वैसी बात नहीं है, वहां पर बस तुम ही जा सकते हो, मतलब जो पार्टिसिपेट कर रहा है उस एरिया में वही एंटर कर सकता है, बाकी हम में से कोई नहीं। Muchen थोड़ा डिप्रेस फील कर रहा था, तभी मंडाला इसकी तरफ एक लाइट को थ्रो करती है और ये एक एंटीक जेड था और ये बताती है कि अगर लाइफ और डेथ सिचुएशन में रहोगे तो इसे क्रश कर देना। Muchen चौंक जाता है कि वहां पर तो रेस्ट्रिक्शन है, अगर वहां पर ये दोनों आते भी हैं तो पक्का है कि ये डैमेज होंगे। और Muchen को अंदर से थोड़ा सा ये टची फील करता है कि मंडाला दिखाती है पर ये इसकी काफी फिक्र करती है। वल्चर एम्परर भी Muchen से कहते हैं हालांकि हम एंटर तो नहीं कर सकते वहां पर, पर बाहर का जो सीन है यानी माउंटेन रेंज तक का हम यहाँ से देख सकते हैं। Muchen सबको ग्रीट करता है और ये दूर की तरफ देखता है। तभी मंडाला कहती है कि अगर तुम वापस आ गए सुरक्षित तो ग्रेट हेवन लॉ डोमेन के दसवें किंग मैं तुमको बना दूंगी। Muchen भी हंसता है। इधर प्यूपल्स एम्परर वगैरह भी बात कर रहे थे कि इस बार का कंपटीशन कुछ ज़्यादा ही टफ है, क्योंकि पिछली बार मतलब बहुत साल पहले हेवन लॉ डोमेन से एक जीनियस बंदा गया था, पर नीदर वर्ल्ड पैलेस के लोगों ने उसको ड्रैगन फिनिक्स हेवन में मार दिया था। उसके बाद मंडाला ने कभी किसी को भेजा ही नहीं था। Muchen शायद कई सालों बाद पहला बंदा था जो वहां पर जा रहा था और मंडाला को भी कहीं ना कहीं Muchen पर विश्वास तो था। अब ये जो ड्रैगन फिनिक्स माउंटेन रेंज है, यहाँ पर कुछ लेजेंडरी स्टोरीज हैं कि पास्ट में ट्रू ड्रैगन और ट्रू फिनिक्स का बैटल हुआ था और यहीं पर दोनों मारे गए थे। तो यहाँ पर बहुत सारे ट्रेजर्स मिल सकते हैं। इवन अगर किसी को उसका ब्लड एसेंस मिल जाए तो उसकी बॉडी कितनी पावरफुल हो सकती है। और वहां पर शायद ट्रू ड्रैगन और ट्रू फिनिक्स का इनहेरिटेंस भी छिपा हुआ है। हालांकि लंबा समय बीत गया पर किसी को आज तक इनहेरिटेंस का हासिल करने का मौका मिला नहीं। इधर Muchen dragon phoenix mountain range range के लिए निकल चुका था। जैसे जैसे करीब पहुंचता है एक डेंजरस फ्लक्चुएशन ये फील कर सकता था और रात में रुककर Muchen एनाहिलेशन लाइट को स्टडी करता था। दो दिन निकल चुके थे और धीरे धीरे मंडाला फ्लावर के उस एनाहिलेशन पावर को ये सीखने लगा था। Muchen जैसे इधर रात के टाइम कल्टीवेशन स्टेट में जाने वाला था तब ये कुछ फील करता है। ये तुरंत ही एक पेड़ पर बैठ जाता है। सामने में इसे एक लेक दिखाई देता है और ये हैरान तब होता है कि चांदनी रात थी और वहां पर कोई नहा रहा था जिसकी बॉडी बर्फ के समान सफेद थी। लड़की के जो होठ भी थे काफी गुलाबी थे और ये एकदम अप्सरा लग रही थी। Muchen ने शायद जितनी सुंदरियां देखी थी ये उनमें काफी अलग थी, यह सबसे ऊपर कही जा सकती है। मतलब Muchen ने जितनी ब्यूटीज देखी है ये टॉप थ्री में तो उन्हें रख सकता है। इवन इसने जो ड्रैगन फिनिक्स रिकॉर्ड में उस होंग्यू का नाम सुना था उससे भी ये लड़की सुंदरता में ऊपर होगी। और ये लड़की जब नहा रही थी तो इसके आसपास एक सेवन कलर का स्नेक था। Muchen बोलता है यार सात कलर का सांप, और वो भी इसका एक पेट है। और ये फील करता है कि वो लड़की शायद इसे डिस्कवर कर चुकी है और ये तुरंत ही पीछे की तरफ भागता है। यह हजार फीट पीछे तो हट चुका था पर अचानक से इसके सामने एक ब्लैक रोब फिगर प्रकट होता है और ये भी एक यंग बॉय था और ये बंदा कहता है कि फ्रेंड अगर तुम ऐसे भाग जाओगे तो मुझे फालतू में पिटाई खानी पड़ेगी। Muchen और ज़्यादा पैनिक कर जाता है, ये भागने को फिर से देखता है, पर जैसे भी ये भागता था हमेशा उस वो बंदा इसके सामने रहता था और वो बंदा बस अपना एक हाथ Muchen के शोल्डर पर रख देता है और Muchen सप्रेस हो जाता है। ये बंदा Muchen को लेकर उसी लेक के किनारे आता है और वो लेडी इसके सामने आके खड़ी हो जाती है और ये जो ब्लैक रोब में फिगर था वो इन्हें बिग सिस्टर कह के बुलाता है और बताता है कि मैं बस यहाँ पर जो बीस्ट वगैरह उन्हें हटा रहा था, तब ये बंदा मेरी नज़र में आया। Muchen सोचता है यार ये लड़का इसे बिग सिस्टर कह रहा है, पर इस लड़के का पावर शायद लड़की से ज़्यादा है। Muchen अभी कुछ बोलने ही वाला था तभी ये लड़की कहती है तुम्हारे बॉडी से फायर ड्रैगन का ब्लड इसेंस मैं फील कर सकती हूँ, तुम्हें मुझे पांच बूंद उसके देने पड़ेंगे। Muchen कहता है मेरे पास तो नहीं है, क्योंकि Muchen के पास नौ बूंद थे और मैं इसे पांच बूंद दे दूं ऐसा ये सोचता है। ये लड़की ये बात सुनकर एक लाइट स्माइल देती है कि तुम्हारे पास नहीं है, और इसकी सुंदरता के सामने मानो चांद भी फीका पड़ जाए। और ये फील करता है कि अपने आप उसे ये ये फायर ड्रैगन का एसेंस दे देगा, पर ये जो ब्लैंकनेस था यानी इसका जो माइंड गायब हुआ था, डेमन हार्ट लाइटनिंग फिर से इसे जगा देता है। और ये देखकर वो लड़की भी हैरान थी और अपने भाई जायोलिन से कहती कि मेरा ब्यूटी चार्म भी इस बंदे पर काम नहीं किया। इधर Muchen फिर से भागता है पर जायोलिन इसे फिर से पकड़ लेता है कि यार मैं तुमको बोल रहा हूँ तुम भाग नहीं सकते और भागे तुम तो मेरी बिग सिस्टर नाराज हो जाएंगी। Muchen को भी समझ में तो आ गया था भाग तो अब नहीं पाएगा ये। और Muchen इस लड़की से सॉरी बोलता है कि मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हरकत सुनी इसलिए मैं आया था। लड़की भी बोलती मुझे मालूम है, नहीं तो मैं तुमसे फायर ब्लड एसेंस मांगती क्यों, तो मैं कब का मार दी होती। और ये कहती है वो एसेंस ब्लड मुझे दे दो। Muchen कहता है क्यों पर? लड़की बोलती है क्योंकि तुम भाग नहीं सकते हो। Muchen को मालूम था कुछ कर नहीं सकता, तो ये ब्लड एसेंस उस लड़की को दे देता है और ये ब्लड एसेंस को ये लड़की तुरंत ही अपने सेवन कलर के स्नेक को एक ही बार में खिला देती है। Muchen चौंक जाता है क्योंकि वो फायर ब्लड एसेंस काफी वायलेंट होते हैं। ये देख करके लड़की कहती है टेंशन मत लो, मेरी जो ये फ्रेंड है जायोकाई वो एक डिवाइन बीस्ट नहीं है पर वो उनसे वीक भी नहीं है और ये इस ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड की है भी नहीं। Muchen को समझ में आ जाता है कि लगता है ये लोग लोअर प्लेन के हैं। फायर एसेंस ब्लड पीने के बाद सेवन कलर्ड स्नेक सो जाता है और ये लड़की Muchen को thanks बोलती है और Muchen अब कहता है हो गया तो अब मैं जाऊं। तभी वो ब्लैक कलर वाला का है Muchen की तरफ देखकर कहता है कि दोस्त नाराज मत हो क्योंकि हम मिले हैं तो शायद ये नियति होगी और तुमने तो जायो की को फायर ब्लड एसेंस भी दिया तो हम भी तुम्हें ट्रीट करेंगे। पर Muchen कहता है लेकिन कोई जरूरत नहीं है। Muchen जाने ही वाला था पर तभी ये ब्लैक कलर गाय Muchen को एक मीट का टुकड़ा देता है जो अभी ये लोग बोन फायर में पका रहे थे। ऑप्शन था नहीं Muchen के पास तो ये भी आराम से खाता है। इधर ब्लैक क्लॉथ का है Muchen को अपना नाम गुलिन बताता है, इसे आप गुलिन या जायोलिन कुछ भी कह सकते हो। और ये बोलता है कि मेरी बड़ी बहन है और ये जैसे अपनी बड़ी बहन का नाम बताने वाला था उसकी बड़ी बहन पहले ही अपना नाम बता देती है cai Xaio. पर Muchen समझ जाता है ये लड़की एक फेक नाम बता रही, फिर भी अपना नाम बता देता है कि मेरा नाम Muchen है और मैं फिलहाल ड्रैगन फिनिक्स हेवन के लिए जा रहा हूँ। गोलिन भी कहता है यार उस जगह का नाम मैं भी काफी सुन रहा हूँ। Muchen भी चौंक जाता है मतलब तुम लोग नॉर्दर्न रीजन के नहीं हो।
गुलिन कहता है नॉर्दर्न रीजन की बात छोड़ो, हम इस कॉन्टिनेंट यानी कि स्काई लॉ कॉन्टिनेंट के है ही नहीं, हम काफी दूर से आए, हमारा एक मिशन था। इस दौरान Muchen कहता है कि यार गुलिन तुम कब से प्रैक्टिस कर रहे हो? गुलिन कहता है टेंशन मत लो, मैं तुमसे ज्यादा समय से ही प्रैक्टिस कर रहा हूँ। वैसे दिखने में ये सेम एज के थे। Muchen का नजर अब उस लड़की की तरफ जाता है। लड़की समझ जाती, कहती मैं कोई बूढ़ी औरत नहीं हूँ। गुलिन भी ये सुन के हंसने लगता है और कहता है कि मेरी बहन का फिजिक थोड़ा अलग है, वो एक गहरी निद्रा में चली जाती और जब उठती है तो उनका पावर लेवल बढ़ जाता है। इधर cai Xaio Muchen से कहती है कि मैंने सुना है कि ड्रैगन फिनिक्स सेवन में ट्रू ड्रैगन का ब्लड इसेंस है। Muchen हाँ में सर हिलाता है। गुलिन समझ जाता है और कहता है बिग सिस्टर आप नहीं जा सकते वहां पर, पहले हमारा मिशन पूरा करना है। cai Xaio हंसती कि अरे वो तुम कर लेना। ये सुनकर के गुलिन कहता है फिर फादर हमें डांटेंगे अगर उन्हें पता चला कि आप अकेले ही कहीं चली गई थी। cai Xaio कहती है पर तुम बताओगे तब तो पता चलेगा, और अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम्हें मालूम है ना। गोलिन कहता है अरे यार बड़ी बहन ऐसा मत करो। Muchen इनकी बातों पर ध्यान नहीं देता और अब ये यहाँ से निकलने लगा था और ये जैसे ही फेयरवेल बोलने वाला था तभी cai Xaio इसकी तरफ एक चार्मिंग स्माइल से देखती कि ये देखो Muchen, तुम्हें थोड़ी तकलीफ होगी पर अब मैं तुम्हारे साथ ही जाने वाली हूँ। Muchen कहता है अरे यार मैं अनजान इंसान हूँ, तुम मुझे जानती नहीं हो, मेरे साथ क्यों जाना है। और उधर Muchen भी कहता है मैं आपको लेके नहीं जा सकता। cai Xaio कहती है मत लेके जाओ, मैं किसी और को ढूंढ लूंगी और उसके साथ ड्रैगन फिनिक्स हेवन तो जाऊंगी। ये सुनकर के गोलिन कहता पर ऐसा मत करो। cai Xaio कहती देखो या तो मैं इसके साथ जाऊंगी या तो मैं किसी और को ढूंढ लूंगी, पर मुझे जाना तो है वहां पर। गुलिन को मालूम था इसकी बहन बहुत जिद्दी है, तो अब ये पहले चॉइस को ही मानना चाहता था कि Muchen के साथ ही लड़की जाए, क्योंकि Muchen देखने में भी अच्छा था और विचारों से भी अच्छा था। Muchen इधर कहता ठीक है मैं निकल रहा हूँ। तभी गोलिन कहता है एक और उपकार कर दो, मेरी बहन को अपने साथ ले जाओ। Muchen कहता है पर तुम्हारी बहन अकेले जाएगी, ये सही थोड़ी है। गोलिन कहता है टेंशन मत लो, इस दुनिया में अभी वो कोई पैदा ही नहीं हुआ जो मेरी बड़ी बहन का फायदा उठा सके। और गुलिन कहता है वैसे मुझे तुम पर काफी विश्वास है, और तुम्हें एक और बात बता दूं, मेरी बहन के सेंसेस काफी अच्छे हैं, अगर वो तुम्हें रिजेक्ट नहीं कर रही तो कोई ना कोई बात तो होगा। cai Xaio भी हंसती है क्योंकि अब Muchen मान चुका था और ये कहती टेंशन मत लो, हालांकि तुम्हें मेरा स्ट्रेंथ अभी कम लग रहा हो क्योंकि मेरा जो फिजिकल स्ट्रेंथ है वो अभी थोड़ा रेस्ट्रिक्टेड है, पर मैं तभी भी तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। और गुलिन कहता है कि कल तुम लोग निकल सकते हो क्योंकि अभी तो रात हो चुकी है। और Muchen भी थोड़ा अच्छा फील करता है क्योंकि गुलिन और cai Xaio ने इसे बुली नहीं किया था, नहीं तो वो थे तो पावरफुल। इधर अगले दिन की सुबह होती और जाने से पहले गुलिन कहता है कि अगर मेरी बहन को कोई परेशान भी किया तो बिग ब्रदर Muchen या सिंपली ब्रदर Muchen उसे तुम मार सकते हो और जो भी होगा मैं देख लूंगा। गुलिन भी काफी हैंडसम और ये दोनों भाई बहन एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लग रहे थे और दोनों सायोनारा कह के उस डायरेक्शन में निकल जाते। और गुलिन कहता है कि बिग सिस्टर आपको जल्दी आना पड़ेगा, नहीं तो फिर से मुझे डांट लगेगी। जैसे ये लोग जाते हैं गुलिन के आसपास का स्पेस डिस्टॉर्ट होता है और कोई बंदा प्रकट होता है और कहता है कि यंग मास्टर, हम मैडम को उस बंदे के साथ जाने दे सकते हैं, क्या ये सही है? गुलिन एक हेल्पलेस एक्सप्रेशन देता कहता है लेकिन मेरी बहन अगर ट्रू ड्रैगन के एसेंस को प्राप्त करना चाहती, जो कि काफ़ी रेयर होता है, तो क्या ही कर सकते हैं। वैसे तो बिग सिस्टर का स्ट्रेंथ फिलहाल सील्ड स्टेट में है, पर फिर भी यंगर जनरेशन में कोई भी उन्हें नुकसान तो नहीं पहुंचा पाएगा और उनको पता भी नहीं होगा कि फादर ने बिग सिस्टर की बॉडी पर एक स्पिरिट सील छोड़ा है, तो जैसे भी कुछ कमोशन होगा उन्हें पता तो चल ही जाएगा। इधर Muchen काफी स्पीड से भागता है, पर जब भी ये भागता था cai Xaio इसके आसपास ही रहती थी और यह हंस के कहती है कि तुम कितना भी स्पीड बढ़ा लो, मुझे तुम हरा नहीं सकते उस मामले में भी। Muchen भी ऑकवर्डली स्माइल करता और कहता है एक बात और कहनी है कि तुम क्या कुछ नकाब नहीं पहन सकती, क्योंकि तुम इतनी सुंदर लग रही हो और स्माइल कर रही हो, बहुत सारे लोग हमारी तरफ एवी अट्रैक्ट हो जाएंगे। और cai Xaio कहती है बिल्कुल भी नहीं। इधर ड्रैगन फिनिक्स हेवन के चर्चे चारों तरफ थे। Muchen और cai Xaio भी यहाँ पर फाइनली पहुंच चुके थे। यहाँ पर आने के बाद Muchen को बहुत सारे यंगर जनरेशन के लोग देखने को मिलते हैं। Muchen इस दौरान cai Xaio से कहता है पहले हम ड्रैगन फिनिक्स एंशिएंट सिटी चलते हैं। Muchen और cai Xaio सिटी के अंदर प्रवेश करते हैं और बहुत सारे लोगों की नजर बस इन्हीं पर थी, खास करके cai Xaio पर। cai Xaio को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता था क्योंकि ये सुंदर इतनी थी कि लोग इसे हमेशा घूरते ही रहते थे। Muchen को मालूम था कि लड़की जहां भी जाएगी कहर तो ढाएगी और फालतू में झगड़े भी होंगे। cai Xaio बस रैंडमली किसी बंदे से पूछ लेती थी और इसे पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाता था। ये फायदा था Muchen को। इस ड्रैगन फिनिक्स सिटी में एक ड्रैगन फिनिक्स पवेलियन था, तो वहां पर ये लोग बढ़ जाते हैं। पवेलियन में जब ये एंटर करें तो सभी की नजरें cai Xaio पर पड़ती हैं और यहाँ पर बहुत सारे लोग इन्हें घूरने लगते हैं। और एक कोने से एक बंदा बैठा हुआ था, ये था लियू यान, जिसकी नजरें Muchen पर टिक गई थी। उसके बाद इसकी नजरें cai Xaio पर पड़ती हैं। cai Xaio ने लाल रंग के कपड़े पहने थे और इसे देखकर ही बहुत सारे लोग तो एवी मदहोश हो जा रहे थे। इधर एक और लड़की थी जो कि लाल कपड़ों में थी और ये भी काफी सुंदर थी। इसकी भी नजर cai Xaio पर पड़ती। उसके बाद ये Muchen की तरफ देखती और ये कहती ये बंदा कौन है नॉर्दर्न रीजन में जिसके बारे में मैं जानती नहीं हूँ। तभी कोई बोलता है अरे ये वही बंदा है, ये ग्रेट हेवन लॉ डोमेन का है और इसने लियू मिंग को क्रिपल कर दिया था। लियू यान भी हंस तो रहा पर अंदर से गुस्सा था और ये कहता है कि मैंने इसको मना किया था कि ड्रैगन फिनिक्स हेवन में पार्टिसिपेट नहीं करने को, पर ये यहाँ पर आया है। रेड गर्ल भी स्माइल कर दी, अच्छा तो ये है वो Muchen. और ये लोग हेवन लॉ डोमेन के मजे ले रहे थे कि वो पावरफुल जगह तो है पर वहाँ के जो यंगर जनरेशन है वो उतने खास नहीं है। और इस दौरान लियू यान एक बंदे को इशारा करता और ये Muchen के पास आकर कहता कि बिग ब्रदर लियू यान तुम्हें बुला रहे हैं। Muchen रिएक्ट करता नहीं है और ये सीधा बोलता है अगर फाइट करना है तो खुद आके कर लो, टट्टुओं को मत भेजो। लोग भी हैरान थे कि यार ये बंदा सीधा लियू यान को ललकार रहा है जो कि ड्रैगन फिनिक्स रिकॉर्ड में चौथे नंबर का बंदा है। सभी लोग यहाँ पर लियू यान को तो जानते ही थे। ये सुनकर के लियू यान अभी भी एकदम काम बैठा था और स्माइल करता है कि ये Muchen मेरे सामने क्या है, मैं अपनी इज्जत क्यों गिराऊं।
और अगर मैं इससे फाइट करने भी जाऊंगा तो मेरी ही बदनामी होगी। और वो लड़की जो कि लाल कपड़ों में थी वो भी थोड़ा स्माइल कर रही थी और थोड़ा सा इंटरेस्टेड भी थी कि यार ये बंदा सॉवरिन थ्री स्टार पर है और इतना गट्स। अब ये बंदा जो Muchen को बुलाने आया था वो भी फिर अच्छे से बात कर कि मेरा नाम लियू यांग है और मैं स्नो ड्रैगन माउंटेन का हूँ। Muchen फिलहाल भी रिप्लाई नहीं करता। इधर Muchen और cai Xaio शांति से बैठे हुए थे। लियू यांग को भी गुस्सा आने लगता है, यार ये बंदा ये तो रिप्लाई भी नहीं कर रहा, इतना ज़्यादा एरोगेंट। लियू यांग भी कहता है तुम्हें क्या लगता है तुम इतने क्वालिफाइड हो कि इतना एरोगेंट एक्ट कर सकते हो। अब ये लियू यांग तुरंत ही अपनी बॉडी से एक भयंकर लेवल का स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज करता है। लियू यांग का पावर लेवल सॉवरिन फोर स्टार के आसपास था और पाम पर एक अटैक बनाकर Muchen की तरफ इसे ये लॉन्च कर देता। इस अटैक का नाम था स्नो ड्रैगन पाम। ये जो अटैक था एक ड्रैगन का स्नो ड्रैगन का शेप ले लेता है और Muchen की तरफ बढ़ जाता है। Muchen फिर भी रिएक्ट नहीं करता। इधर cai Xaio भी Muchen को लुक देती है और ये फील कर लेती है कि Muchen जो अपनी एनर्जी को कंट्रोल कर रहा है वो परफेक्शन लेवल पर है। Muchen की स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज तो होती है पर इसे फील करना मुश्किल था। लोग सोच रहे थे यार ये Muchen कर क्या रहा है, ये अभी तक रिएक्ट नहीं किया, क्या ये मरना चाहता है? और लोग कहते हैं हेवन लॉर्ड टेरिटरी ने लगता है इस बार एक बेवकूफ़ को भेजा है। हेवन लॉर्ड टेरिटरी को आप डालुओ टेरिटरी भी कह सकते हो। पर तभी अचानक से लियू यांग अपने आसपास एक थंडर पावर को फील करता है और ये इतना फास्ट था कि इसको मौका भी नहीं मिलता और सीधा ये थंडर अटैक इसके चेस्ट को हिट कर देता है। और लियू यांग जब तक इसका अटैक पहुंच पाता ये खून की उल्टी करने लगता है और इसका अटैक भी डिसॉल्व हो जाता है। और Muchen रुकता नहीं है, एक और पंच ये लियू यांग पर दे मारता है। लियू यांग काफी दूर जाके गिरता है। लोग यहाँ पर जो भी पहले थोड़ी हरकत में भी थे वो शांत हो जाते हैं कि यार ये बंदा स्ट्रेंज है काफी, एक अटैक में इसने लियू यांग को इतना ज्यादा इंजर्ड कर दिया। इधर लियू यांग का चेहरा थोड़ा सा ग्लूमी हो जाता है और वो लड़की जो लाल कपड़ों में थी वो Muchen को घूर रही थी। मतलब यहाँ पर जो कुर्सियां भी लगी हुई थी हायर लेवल पर लगी हुई, तो लियू यान वगैरह थोड़े ऊपर बैठे हुए थे। और Muchen अब लियू यान से कहता है तुम्हें भी अगर फाइट करना है तो आ सकते हो। लियू यान जो कि चाय पी रहा था अपने कप को गुस्से में फोड़ देता है। लोगों को लगता है लगता है अब फाइट होगा नंबर फोर वर्सेस इस Muchen से। लियू यांग को तो Muchen ने हरा दिया, पर जब ये लियू यान को ललकारता तो लोग कहते हैं ठीक है Muchen ने हरा दिया, पर लियू यान का ये कोई मैच नहीं है। लियू यान अब अपने पावर से Muchen को सप्रेस करने को देखता है, पर Muchen के बॉडी पर जो थंडर पावर थे उससे इसको कोई भी सप्रेशन फील हो ही नहीं रहा था। दोनों के चेहरे पर कोल्ड लुक था और लियू यान कहता है तो तुम इंप्रूव कर गए हो, पर फिर भी अभी भी तुम क्वालिफाइड नहीं हो। लियू यान चीखता है और एक क्रिम्सन फिंगर जो कि आग के समान था जल रहा था उसे ये बनाकर Muchen की तरफ लॉन्च कर देता। अब इस पावरफुल अटैक के कारण बहुत सारे लोग पीछे हट जाते हैं। बस अगर कोई था तो cai Xaio थी जो कि Muchen के बगल में बैठी हुई थी और ये अभी भी स्माइल कर रही थी और ये Muchen का मदद तो फिलहाल नहीं करना चाहती थी। Muchen भी जब इस अटैक को देखता तो अपने दोनों पाम को आसपास लाता है और दो स्पिरिचुअल एनर्जीज इसके पाम पर इकट्ठे होने लगती है और ये एक अटैक बनाता है, the dragon and elephant attack. दोनों अटैक मिल करके ड्रैगन एलिफेंट डिश का शेप ले लेती है और उस फ्लेमिंग फिंगर की तरफ इसे ये बढ़ा देता है। अब इस अटैक को देखकर लियूयान की आंखें और भी ज्यादा शार्प हो जाती हैं, क्योंकि Muchen ने इस अटैक को भी डिसॉल्व कर दिया था और लियूयान को ये विश्वास नहीं हो रहा था। लियूयान अपनी पावर को और भी ज्यादा रिलीज करता है। अब वो जो लड़की भी थी रेड ड्रेस में, वो भी इस चीज को देख रही थी और लियूयान भी Muchen से कहता है अगर तुम ड्रैगन फिनिक्स पवेलियन से बाहर नहीं फेंके जाने चाहते हो तो शांति से रहो। Muchen इसकी बात सुन के हंसने लगता है और इधर लियूयान जो कि पहले ऊपर था अब काफी तेजी से लाइक ए लाइटनिंग Muchen की तरफ बढ़ जाता है और Muchen भी नहीं रुकता, ये भी अब लियूयान की तरफ बढ़ने लगता है। सबको मालूम था एक टॉप लेवल का बैटल यहाँ पे शुरू हो चुका है। तभी बीच में एक आवाज आती है कि जेंटलमैन कृपया रुक जाएं, और एक जेंटल लाइट इन दोनों को बीच में ही रोक देती है। हालांकि ये पावर इतना पावरफुल नहीं था कि इन दोनों को रोक सके, पर लियूयान जब ये आवाज सुनता है तो ये रुक जाता है और Muchen भी अपनी जगह पर जाकर बैठ जाता है। ऊपर जब ये देखता है तो एक ब्यूटीफुल फिगर इसे दिखाई देती है। इसने सफेद कपड़े पहने थे और इसकी भी सुंदरता उस रेड स्कर्ट गर्ल के तरह ही थी और इस लड़की के फोरहेड पर एक रेड मार्क था जिसकी वजह से ये काफी प्योर दिख रही थी और सभी लोग इस लड़की की तरफ देखने लगते और ये लड़की सबको समझाती कि यहाँ पर हम इंफॉर्मेशन के लिए आए हैं, न कि फाइट करने के लिए। और इस लड़की का नाम था सू बियू। इसे देख करके लियूयान कहता है सू बियू बस तुम्हारी वजह से मैं इस लड़के को छोड़ रहा हूँ। ये सुनकर के Muchen हंसता है और ये लड़की इसका भी जो रैंक था ड्रैगन फिनिक्स रिकॉर्ड में तीसरे नंबर पर था। और दूसरी वो जो रेड स्कर्ट वाली लड़की थी वो बोलती है कि सिस्टर सू आपने इतने अच्छे फाइट को बीच में ही क्यों रोक दिया, मजा आ रहा था। सू बियू हंस के कहते कि जब ड्रैगन फिनिक्स हंटिंग चालू होगा तो वहां पर ऐसे तुम्हें मजे बहुत मिलेंगे। Muchen इधर से जाने लगता है, तभी सू बियू बोलती कि हेवन लॉ टेरिटरी के लोग क्या आप हमें ज्वाइन करना चाहेंगे। ऐसा लग रहा था ये Muchen में थोड़ा इंटरेस्टेड है। लोग Muchen की तरफ देख रहे थे कि यार ये बंदा, इसे वो लड़की बुला रही है, वो भी इतनी सुंदर। Muchen वैसे भी थोड़ा कनिंग था, Muchen को फिर भी समझ में नहीं आ रहा था यार cai Xaio साथ में, अब क्या करूं। और cai Xaio कहते क्या आप मेरे साथी को अपनी तरफ खींच रहे हो। सू बियू के बाजू में एक और लड़की थी जिसे स्नैपर कहते हैं और Muchen भी इन दोनों से कहते हैं कि आप लोग टॉप लेवल के हो, यानी इनका सीट भी ऊपर था, तो आप अपने साथ ही रहो, फालतू में माहौल और भी खराब होगा। सू बियू एक चीज़ तो था कि ये फील कर लेती है कि ये जो लड़की है, नाम तो इसे पता नहीं cai Xaio का, पर इससे एक डेंजरस फ्लक्चुएशन आ रहा है और शायद ये नॉर्दर्न टेरिटरी की है भी नहीं। और Muchen आने के बाद cai Xaio से कहता है तो क्या तुम मुझे और मरवाना चाहती थी, मतलब जब उन दोनों लड़कियों को cai Xaio ने थोड़ा टीज किया था। cai Xaio हंस के कहती है मुझे लगा कहीं तुम उनके चक्कर में सेड्यूस ना हो जाओ, इसलिए मैं तुम्हें बचा रही थी। और cai Xaio कहती है यहाँ पर कुछ और लोग हैं जो इनके अलावा भी पावरफुल, टॉप फ्लोर से मैं फील कर सकती हूँ और वो लोग अभी भी छिपे हुए हैं, लाइक नाइन नेदर वर्ल्ड के लोग। एक आइस चिलिंग फीलिंग cai Xaio फील कर सकती थी। और Muchen भी इस कोल्ड स्पिरिचुअल एनर्जी के फ्लक्चुएशन को सेंस करने लगता है। तभी वो जो कोल्ड ऑरा थी इस पर अटैक करने लगती है।
पर Muchen अपने अनडाइंग फ्लेम से खुद को प्रोटेक्ट कर लेता है। Muchen समझ जाता है कि वो प्रिंस ऑफ निदर वर्ल्ड है, जो कि रैंक टू का है। अभी तक रैंक वन वाला बंदा फांगी इसे ये फील नहीं कर पाया था और शायद फांगी यहाँ पर था भी नहीं। या तो दूसरा चीज ये हो सकता है कि फांगी इतना पावरफुल है कि Muchen भी उसे सेंस नहीं कर पा रहा है। इधर सभी लोग शांत हो जाते हैं। तभी टॉप फ्लोर से एक एल्डरली फिगर चल के आते हैं और ये सबको ग्रीट करके अपना नाम बताते हैं कि मेरा नाम मू कियो है, मैं इस पवेलियन का मास्टर हूँ। सभी लोग मू कियो को रेस्पेक्ट देते हैं। सूबियू एक जेंटल वॉइस में कहती है, ओल्ड मास्टर मू, हमें उस ड्रैगन फिनिक्स रिफ्ट के बारे में बताइए प्लीज, क्योंकि ड्रैगन फिनिक्स पवेलियन के लोग वो टेक्निक्स प्रैक्टिस करते हैं, तो अगर कुछ भी चेंज होता है ड्रैगन फिनिक्स रिफ्ट में तो उन्हें पता चल जाता है। मू कियो स्माइल करते हैं और कहते हैं, मुझे मालूम है कि तुम सभी लोग ड्रैगन फिनिक्स रिफ्ट में उस ब्लड एसेंस के लिए एंटर करना चाहते हो, पर जब हर बार वो खुलता है तो उसमें कुछ ना कुछ चीजें चेंज रहती है। और एक बैड न्यूज़ है इस बार, इस बार केवल बस पांच ही पूल है। सभी का चेहरा बन जाता है कि नॉर्मली यहाँ पर दस पूल रहते थे, यानी कि दस लोग एंटर कर सकते थे फाइनल राउंड में। इधर cai Xaio Muchen से पूछती है कि ये ड्रैगन फिनिक्स पूल ये क्या चीज़ है। Muchen इसे बताता है कि जब पास्ट में वो ड्रैगन और फिनिक्स एक दूसरे से फाइट के दौरान मारे गए थे तो उनका जो बोन है या ब्लड एसेंस है इन पूल में मिक्स है, तो उसे एब्जॉर्ब करके हम अपने बॉडी को और स्पिरिट को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। यानी हम अपनी बॉडी को pseudo dragon body, pseudo phoenix body, यानी कि ड्रैगन के जैसी बॉडी, फिनिक्स के जैसी बॉडी बना सकते हैं। और उसके बाद हम ड्रैगन फिनिक्स प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर जो वहां पर रियल ट्रेजर है उसे हासिल कर सकते हैं। पहले नौ पुल था, ऐसा Muchen बताता है। इधर मू क्यू एक ब्लरी मैप निकालते हैं और उन पांचों पुल का लोकेशन सबको दिखाते हैं। पर cai Xaio कहते हैं, पर मेरे हिसाब से पांच पुल से ज्यादा हो सकते हैं और वो जो बाकी पुल हैं वो ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। पर ये ड्रैगन फिनिक्स रिफ्ट ये डेंजर से भरा हुआ है। यहाँ पर जो भी बीस्ट रहते थे उन्हें अगर हल्का फुल्का भी ब्लड एसेंस उन फिनिक्स और ड्रैगन का मिला है तो वो ज़्यादा पावरफुल बन चुके हैं। और ये हंस के इस दौरान कहते कि मेरे पास एक तरीका है, मैं जो सबसे पावरफुल ड्रैगन फिनिक्स पूल है उसे ढूंढ सकती हूँ, अगर तुम वहां पर जाना चाहो तो। ये सुनकर के Muchen एक बार को चौंक जाता और कहता तुम कैसे ढूंढ सकती हो? पर Muchen कहता है उसमें ज्यादा खतरा तो नहीं है। cai Xaio कहती खतरा तो रहेगा ना, ऑब्वियस है, पर तुम्हें देखकर तो यही लग रहा है कि तुम खतरे लेने में काफी आगे हो। Muchen भी इसकी बात सुन के हंसता है। cai Xaio कहती है फिर मेरे प्लान पर काम करते। अब इधर सभी ग्रुप एक दूसरे में बात करने लगते हैं। मू क्यू जब ये देखते हैं तो कहते हैं कि कल ड्रैगन फिनिक्स रिफ्ट पूरी तरह से खुल जाएगा और उसी समय आप लोग एंटर कर सकते हो, तो तैयारी करके बैठो, कमर कस लो। और इसके बाद मू क्यू यहाँ से निकल जाते हैं। इनके जाने के बाद लिउ यान को गुस्सा तो आ रहा था और कहता है कोई नहीं, कुछ दिन जी लो, मैं तुम्हें बताता हूँ। पर जैसे ये लोग जाते हैं, एक फिगर टॉप फ्लोर पर अचानक से प्रकट होता है शैडो टाइप में। Muchen और इधर cai Xaio इस सिटी के वेस्टर्न पार्ट में थे, एक जगह ढूंढ रहे थे रेस्ट करने के लिए। एक शांत जगह पर आने के बाद cai Xaio भी रुक जाती है और इधर उधर देखने लगते हैं। इधर Muchen भी कहता है क्या बात है, तभी cai Xaio कहते ऊपर की तरफ देखकर कि तुम हमारे पीछे कब से पड़े हुए हो, अब समय हो चुका है कि बाहर आ जाओ।
इधर Muchen भी अपने मेरू पिलर को निकाल निकाल कर उस डायरेक्शन में फेंक देता है। तभी उस स्पेस से एक हाथ निकलता है और उस मेरू पिलर को पीछे ढकेल देता है, जिसकी वजह से Muchen भी थोड़ा सा झटका फील करता है और एक फिगर फाइनली यहाँ पर प्रकट होता है। इस बंदे के बाल काफी बड़े थे, हाइट भी ठीक ठाक थी और ये काफी हैंडसम था। और ये बंदा Muchen की तरफ तो देखता भी नहीं, cai Xaio से कहता कि तुम मेरे वॉइड रिमोट टेक्निक को सेंस कर सकती, तुम काफी पावरफुल हो। cai Xaio कहती है कौन सा टेक्निक, ये कोई खतरनाक टेक्निक नहीं है तुम्हारा। Muchen भी कहता है कि तुम हो कौन। तभी ये बंदा कहता है वैसे मैंने तुम लोगों का प्लान सुना, मैं भी उसमें इंटरेस्टेड हूँ। Muchen शॉक्ड हो जाता है। Muchen सोचता है यार हम बातें कर रहे थे तो मैंने अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी से उस एरिया को ढक दिया था, फिर भी ये बंदा सुन लिया। cai Xaio तभी कहती है अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो खुद से कर लो। इस बंदे को विश्वास नहीं होता, ये कहता है लेकिन मेरे हेल्प से हम इसे थोड़ा आसानी से कर सकते हैं। cai Xaio कहती है लगता है तुम्हारी भूख काफी बड़ी है, तुमने हमारी बात सुनी, ठीक है मैं तुम्हें माफ करती हूँ। और इस दौरान ये मैन इन वाइट कहता है क्यों ना मैं भी तुम लोगों के साथ रहूँ, एक दोस्त भी अच्छा रहेगा। cai Xaio हंस के कहती है मुझे डरा रहे हो, और ये बंदा भी समझ जाता है ये यहाँ से गायब होने वाला था। तभी cai Xaio भी यहाँ से गायब हो जाते और एक दूसरे स्पॉट पर प्रकट हो, कम से कम 100 से 200 फीट दूर, और सामने के स्पेस में अपने फिंगर को दिखाती है और वहां पर एक विंड फ्लक्चुएशन होता है। फिर ये Muchen के सामने प्रकट होती है और कहती है ये बंदा काफी स्ट्रांग है, अगर मेरे पावर्स को सील नहीं किया गया होता तो मैं इसे आज यहीं पर इसी स्पेस में सील कर देती। Muchen भी कहता है लगता है ये बंदा फांग ही था, रैंक नंबर 1 का। Muchen कहता है यार एक और दुश्मन। cai Xaio हंस के कहती है वैसे भी वो बंदा काफी कनिंग था, इसलिए मैं उसके साथ पार्टिसिपेट नहीं करना चाहती थी। Muchen भी सेम कहता है मुझे भी बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था। ये हंसती है और कहती मुझे लगा कि तुम तो उसको दोस्त बनाना चाहोगे, क्योंकि अगर वो तुम्हारा दोस्त होगा तो लियू यान भी कुछ नहीं कर सकता था। Muchen हंस के कहता है कि मैं दोस्त इसलिए नहीं बनाता ताकि मैं यूज कर लूँ उनका, और वैसे भी तुम तो मेरे साथ हो ही। अब cai Xaio यहाँ से निकलती है और Muchen इसे फॉलो करता है। इनके जाने के बाद वो बंदा फिर से कहीं दूर पे प्रकट होता है और इन्हें देखता है। इसके फिंगर पर कुछ ब्लड ट्रेसेस थे, शायद cai Xaio ने जो स्पेस में वो अपना फिंगर अटैक किया, मे बी उसकी वजह से ये थोड़ा सा इंजर्ड हुआ था। फिर भी ये कहता है यार ये लड़की काफी इंटरेस्टिंग है, ड्रैगन फिनिक्स रिफ्ट में मजा आने वाला है। तो स्टोरी यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब कर दो।